आज हम लोग ट्री बनाना सीखेंगे ठीक है क्योंकि अभी लैंड्सकेप चल रहा है और लैंड्सकेप में अगर आप ट्री एड्ड नहीं करते हो ट्री बनाना नहीं आता है आपको तो पेंटिंग बिल्कुल अधूरा लगेगा पेंटिंग देखने में मज़ा नहीं आएग ठीक है बिल्कुल नंगा पुंगा सा लैंड्सकेप लगेगा ठीक है एकदम बंजर जैसा लगेगा तो ट्री बनाना आपको चालना पड़ेगा सीखना पड़ेगा और भी थोड़ा अच्छा बनाना पड़ेगा ठीक है वर्टकलर में जो टेक्निक अपना आ जाता है ट्री होना चाहिए ठीक है watercolor में जो tree बनता है बहुत smooth बनता है ठीक है जैसे मैंने अभी last class में बताया था आपको एक landscape मैंने बनाया था एक tree था सिर्फ उस में जो कि मैंने main subject जिसको बनाया था लेकिन फिर भी कुछ लोग नहीं समझ पाए कुछ लोगों को दिक्कत हो रहा है कोई नहीं आज a special tree करते है तो reference आज ये रखेंगे तो ये वाले reference रखेंगे ठीक है ये बहुत एक हलकार सा पेड़ है देख सकते हो अब बहुत तगड़ा वाला नहीं है कि एकदम मोटा सा उसका जो डली वगरा होता है वो एकदम मोटा मोटा है इस तरह से नहीं है बहुत ही हलका है ये मजाएगा द खीचना है यहाँ पर और आज कुछ एड़ नहीं करना इसमें क्योंकि आज हम लोग सिर्फ यही सीखेंगे और यह चीज बिलकुल बरबर किलियर होना चाहिए ठीक है किसी को कुछ समझ नहीं है तो फिर आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो या Instagram में मैसेज कर सकते हो मुझ और कमेंट में भी किसी ने किया है कि हाँ ट्री सिखाओ बनाने का कि कैसे बनाएंगे तो सही है आपको जिस पर भी दिक्कत होता है आप मुझे बोल सकते हो और चैनल पर जो नहीं हो सबस्क्राइब करेना और बेल आइकन को अन करके रखना ताकि हर दिन का जो भी क्लास आता है सुबह को 10 बजे एवरी डे वो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए आपके लिए वीडियो हेलफ हो लो आप कुछ सीख सको ठीक है और वीडियो को शेयर जरूर कर देना तक उन लोगों तक पहुंच है जो सीखना चाहते हैं जो पता नहीं है कि मैं फ्री में अगर क्लास एवरी डे ला रहा हूं ठीक है बिल्कुल जिन्मिन क्लास जो लाइप की तरह है अगर जिसको पता नहीं है और जो आप से जुड़े है तो प्लीज सेयर कर कर लेंगे और कुछ चीजों को दिखाएंगे और अभी रात की डेड़ बज़ गया है और अभी मैं ड्रॉइंग शुरू कर रहा हूं तो पता नहीं आज तो काफी लेट होने वाला है मुझे लग रहा है कि आज चार बज़ जाएगा सुबर बाद आप लोग बस वीडियो को सेयर कर देना आप लोग थोड़ा सा सपोर्ट करो लोगों को जोड़ने का कोसिस करो एक मॉटिवेशन मिलता है नए नए लोग जोड़ते है ठीक है लाइक कमेंट्स यह सब आता है न एक मॉटिवेशन मिलता है काम करने में मज़ा आता है तो यह सपोर्ट करना पड़ेगा प्लीज आप लोग से यह जरूर कर देना वीडियो को आप लोग से जितना हो आप लोग सपोर्ट करो तकि मुझे काम करने में मज़ा है ठीक है अभी यह हो गया अभी यहाँ पर क्या करना है यह चीज को हाइट कर लेते हैं हम लोग ठीक है और यहां पर जो भी नीची थोड़ा सा जाड़ी टैप का है कुछ पत्तियां वागर है तो इसको थोड़ा सा कर लेंगे अगया है और इधर से यह क्या है तो यहां पर एक जाएगा ठीक है यह चीज आप बहुत डिटेल में पहले ड्राइंग करने ला देखू मैं तो कहीं कहीं पर ड्राइंग कर रहा हूं ठीक है क्योंकि कि मुझे समझ है कि मुझे कहा करना है तो आप यह चीज गलती मत करना ठीक है अभी आपको पहले ड्राइंग करना है फिर उसमें कलर बरना है ठीक है तो यह नहीं सुचना है कि मैंने भी ड्राइंग नहीं किया था और मैंने ऐसे कर लिया तो इसले कि मैं अभी बैलेंस कर ल तो process को कुछ दिन तक अपनाना पड़ेगा आपको उसके बाद आप खुले सांड की तरह घुमाना कोई फरक नहीं है कुछ भी बनाओ कैसे भी बनाओ आप अपना technique की उच करो कुछ भी कर लो ठीक है आप printing अच्छा बनाने से मतलब है लेकिन अभी आप सीख रहे हो तो process को अपनाना पड़ेगा आपको ठीक है इधर से एक है यहाँ पर और अभी क्या करना है यहाँ पर sunlight डोड़ना है तो क्या करना है इधर से अपना sunlight जोगा यहाँ का होगा तो इस area को इस area को बिलकु light रखना है हम बाकी के चीज़ों को dark करेंगे हम लोग ठीक है जो भी पीछे का है उसमें वो चीज़ डार्क होगा यह थोड़ा बहुत हम इसमें सिर्फ dark करते हैं उसके बाद इसमें कलर अप्लाई कर सकते हैं हम लोग इसमें जो color हो है यह थोड़ा सा अलग टैप का color है ठीक है यह और कि और जिठ्र यह सुड़ा सा राट राइंग करने कि एक ताग जयाना कर लिया है अभी इस पर पेंट और जो भी खाड टीटेल्स यह वह प्रेंट से अलग करेंगे ठीक है तो यह करना है अब प्रूश्ट्रो ब्रस एक इस तरह का डीटेल्स के लिए नॉर्मल यह वाला अब यह वाले नया ब्रस यूश्ट करते हैं यह दोनों सेम नंबर का ब्रस है और आप जाहों तो कोई भी राउंड ब्रस वगएरे यूश कर सकते हो ठीक है और यहाँ पर पेपर है यह काटिज सीट है यहाँ पर पैलेट यह देख रहा हो गी आप आटिस्ट वर्ट कलर रहे इसमें ठीक है उसको इदर से कर लेता है पलट के दिख रहा होगा आप लोगों को हां बर अबर दिख रहा है तो आप कोई भी इस तरह का अगर आपके कार्टिस पर यूज करते हो वाटर कलर पेपर पर यूज करते हो तो ठीक है ठीक है वाटर कलर पेपर ही होना चाहिए व ज्यादा थोड़ा सा फास्ट काम करना पड़ेगा ठीक है वो पेपर को आपको समझना पड़ेगा अच्छे से तब अच्छा कर पाओगे और फिर भी आप इतना अच्छा रिजल्ट नहीं दे पाओगे किसी भी पेपर में ठीक है जैसे वटर कलर पेपर में जो इफएक्ट आएगा आप उसकिसी भी चीज़ पे चाहोगे तो वह नहीं आएगा ठीक है पेंटिंग तो आप मना लोगै है तो जैसरे आप कोई भी वरटर कल़ पेपर योज करना और वाटर कलर पेपर अगर यूज़ कर रहे हो न तो मुझे लगता है कि मिनिमम आप कम से कम अगर 240 जी एसम का थेकने से पेपर का तो यहां तक सही है ठीक है आप 200 से अगर नीचे चले जाते हो तो पेपर आपका बिल्कुल वो प्लेन जैसा होगा इसमें टेक्स्चर नहीं होगा पेपर में तो पेंटिंग का उसमें वाटर कलर में इफेक्ट ज्यादा अच्छा नहीं आता है क्योंकि वाटर कलर मेडियम ऐसा है कि आपका पेपर जितना ज्यादा टेक्चर वाला होगा उतना ज्यादा उतना मज़ा आएगा और उतना अच्छा एफेक्ट आएगा पेंटिंग में ठीक है तो आप 240 250 प्लस जी एसम यूज करना पेपर यह ज्यादा अच्छा है और बाकी जवर्जस्ति में कुछ भी सही है यह समझ लो हुआ है ठीक है तो यहाँ पर क्या अकलर ले रहे सबसे पहले लेमन यह लो और व्रीटियन को मिक्स करते हैं एक लाइट ग्रीन बनाते हैं लोग ठीक है अब बहुत ही लाइट अब देखो यह कलर गिर गया यह अब यह अब यह पानी को इदर रखते हैं और अब भी इसको अप्लाई करते हैं देखो आज मैंने इस पर वाटर नहीं लगाया है लेकिन आप लगा के भी काम कर सकते हो लेकिन अब ऐसे भी काम कर सकते हो और dry paper पी भी काम कर सकते हो लेकिन fast कर सकते हो ठैझा है इसको dry नहीं होने देना है उससे पहले आपको dhiac करना है तो क्या करना है इस एरिया को यहां पर इदर से लाइट रखना है थोड़ा इसलिए मैं इस तरह का ग्रीन यूज कर रहा हूं ठीक है इधर भी थोड़ा यूज कर लेंगे कर दो कुछ भी इसी नहीं होता है बहुत लोगों को लगता है कि भाई यह क्यों बता रहा है यह तो वहुत इसी है ठीक है कुछ लोग मैसेज भी कर जाते हैं कि सर क्या है ये चीज़ों को आप बताते हो लेकिन फिर उने ही से काम नहीं हो पाता है ठीक है कुछ भी असान नहीं है अब उसको सही प्रोसेस के साथ उसका जो तरीका है उसका जो इफेक्ट है आप उस तरह से करके दिखाओ मुझे तो मैं समझूँगा कि हाँ अपने सही का है अब इसको ध्यान से देखो कि मैं कैसे कर रहा हूं ठीक है हलाके इस तरह का एक वीडियो मेरा चैनल पर अपलोड है जो के ट्री पर मैंने उसके भी बहुत डीटेल से बताया आप वहां पर जाके देख सकते हो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा ठीक है आप वहां से भी जाके देख सकते हो तो अभी क्या करना है अब मुझे इसको थोड़ा सा कलर मिक्सिंग चाहिए इस पर तो कलर सिम होगा लेकिन इस बर सेप क्रीन थोड़ा आ जाएगा ठीक है आपको बहुत ही पॉइंटेड बरस से इस तरह काम करना है ठीक है आप अगर जीरो नंबर यूज करोगे तो ज्यादा बेहतर है आप ट्रीपल जीरो करो तो ज्यादा अचाहिए लेकिन थोड़ा सा आपको फास्ट करना पड़ेगा आप अगर इस तरह से मोटे बरस से करते हो तो आप थोड़ा जल्दी बैलेंस कर लोगे ये भी सही है लेकिन अगर आप बैलेंस नहीं कर पा रहे हो तो आप जीरो नंबर बरस यूज कर सकते हो और अगर आप इससे बैलेंस कर सकते हो तो आप इससे कर सकते हो ठीक है इसमें क्या होगा कि आप थोड़ा सा ज्यादा अभी क्या करना है अभी जो मुझे नीचे का जो मुझे नीचे का पॉर्सन को जो दिखाना है तो उधर में डार्क करूंगा ताकि लाइट एंड शेड का मुझे समझा सके तो उसके लेगा करना है सीप क्रीन लेना है थोड़ा कुबाल्ट लेते हैं थोड़ा डाग कलर आपको चाहिए बस ठीक है देखो इस तरह से थोड़ा सवरिध्यन भी ले लेते हैं अभी क्या करना है इधर अब ये वारा पॉर्ट संडार्क है है तो आपको बस रीफेरेंज को ध्यान से देखना है ठीक है कि वहाँ पर लाइट अड़ दिए किस एरिया पर है किस portion पर है आपको वो चीज को अच्छे से पहले observe करना है फिर उसको उसमें color apply करना है कुछ बहुत hard नहीं है लेकिन बस पहले डरना ही जाना है अभी और डार्क चाहिए color तो फिर से आपको सेम color बनाना है थोड़ा कोबाल्ट ग्रीन शेप ग्रीन व्रीतिय और सिर्फ टच मालना है आपको बस और फिर से ये नीचे वाला portion को आपको बिल्कुल डार्क रखना है तो क्या करना है ब्रस को ड्राइ होने से पहले आपको color को खीच रहा है बस ठीक है तो आप लोगों के साथ दिक्कत क्या है कि आप लोगों का जो काम है ना उसमें ब्रस का दाग बहुत ज़्यादा आ रहा है ठीक है आप लोग बहुत कुछ समझ रहे हो color light and shade वगएर तो आप लोग अच्छा से समझ रहे हो लेकिन सिर्फ smooth काम नहीं कर पा रहे हो smooth कहने का मतलब है कि आपका जो काम हो रहा है उसमें ब्रस का दाग बहुत ज़्यादा आ रहा है वही painting को hard बना रहा है जोकि water color में वह चाहिए नहीं क्योंकि आप कोई poster color नहीं कर रहे हो कोई acrylic नहीं कर रहे हो water color को करने का तरीका कुछ अलग है जो आपको करना पड़ेगा समझना पड़ेगा और उसके लिए क्या करना है बस आपको कभी भी dry brush को चलाना नहीं है ठीक है अब dry brush चलाओगे कभी improve कर पाओगे जिन्दगियों में कभी नहीं तो इसलिए वह चीज को छोड़ो और थोड़ा fast काम करने का सोचो painting बनाने से ज्यादा बिगड़ने का डरोगे कभी अच्छा नहीं कर पाओगे ठीक है दडलने से काम करो बिगड़ जाएगा फिर से drawing कर लेने और क्या इसमें क्या है अभी क्या है इसमें मैं जितना भी detail करूं ना वो इतना मजाएगा ज़्यादा च्छोटे च्छोटे जितना में पत्तियों को बनाऊ वो देखने में इतना ज्यादा सुन्दर लगेगा लेकिन क्या मैं रात को सुबह कर दूं क्या रात से एक श्ट्रॉक से बस आपको समझाना है कि आपको बनाना कैसे है ठीक है बाके details तो details अभी बहुत सीखना है उस पर ज्यादा परिसान नहीं होना है देखो आज मैंने बिलकुल पानी नहीं लगा है कहीं पर भी लेकिन फिर भी काम स्मूथ हो रहा है ठीक है सिर्फ इसलिए कि मैं ड्राइब ड्रस नहीं चला रहा अब कलर एक बार ज्यादा बना लेना ठीक है क्योंकि मैं तो मुझे कलर पता है कि कितना डाग चाहिए कितना लाइट चाहिए लेकिन इसलिए मैं बार बार भी बनाता हूं तो कलर चैंज नहीं हो पाता है ठीक है लेकिन आप जिब करोगे कलर एक बार बनाओ ज्यादा बनाओ कर और फिर आप उस पेगाम करो पेगा लेकिन नहीं तो कर बार है छूँआ प्रकों घबाग छज्ट कर देघाग अज्ट कर लेकिना हो फिर गाता है क्याक लेकिन तो इस पे देखो सबसे पहले क्या करना है कि आपको पहले लाइट कुलर को वास करना है, ठीक है, जैसे मैंने किया कि ग्रीन, वरिधन ग्रीन के साथ मैंने लेमन गेलो मिक्स किया और फिर एक बार इस पे वास किया ठीक है, जहां पर मुझे लाइट दिखाना है, क्योंकि वाटर कलर में लाइट से डार्क की तरफ हम लोग जाते हैं, ठीक है, लाइट को छोड़ के और डार्क की तरफ बनाते हैं, और बाकी मेडियम में क्या होता है कि डार्क से लाइट की तरफ आते हैं, ठीक है, लेयर करके तो यह चीज बहुत के लिए रखना वर्टर कलर में आप अगर कर रहा हो तो और अब ही इस पर बहुत जादा कुछ नहीं चाहिए तो अब ही यह कितना स्मूथ लग रहा है और तो मस्त टाइप कट रही लग रहा है ठीक है बिलकुल फ्रेस अब ही क्या करते हैं इसके डल्यों पर पेंट करते हैं तो सबसे पहले तो इसको सबसे पहले क्या करना है आपको कि औरएंज लेना है ठीक है थोड़ा सा क्रोम येलो और क्रोम येलो के साथ आपको औरैंज मिक्स करना है देन आपको इस में अपलाई करना है तो इस एर ये को क्या है कि सनलाइट इधर से है ठीक है तो क्या करना है इधर थोड़ा सा लाइट रखना है उनको देखो यहां पर पी मैंने पहले वाटर नहीं लगा है लेकिन फिर भी मैं काम कर रहा हूँ ठीक है तो यह चीज क्या है कि आपको बस अपने ब्रस में कलर ज्यादा रखना है ठीक है यहां जहां भी मुझे चाहिए और इसके उपर भी एक डार्क कलर भी होगा जो कि शेड्स वाला कलर होगा तो यहां पर अंदर में भी बना सकते हैं चोटे-चोटे ब्रांचे लेकिन क्या है कि अभी यह ड्राइ नहीं हुआ है तो अभी थोड़ा इसको टाइम लेना पड़ेगा और नहीं तो अगर आप अभी अभी जबर जस्ति करते हो तो क्या होगा कलर फैल जाएगा और फैल पिंटिंग खराब हो जाएगा क्या करते हैं मुझे यहां पर डार्क थोड़ा चाहिए ग्रीन वाला क्योंकि यहां पर थोड़ा खाली लग रहा है ठीक है ब्रू ले लेते हैं ब्रंश रहना ले लेते हैं यहां पर कुछ यह अरिया थोड़ा खाली लग रहा था तो इसको मैं कवर कर दूंगा आपको डार्क टोन जहां भी चाहिए और तो आपको ड्राई होने से पहले अपलाई करना है ठीक है वहां पर आपको टाइमिंग समझाए कभी भी कहीं भी अगर आपको डार्क चीज है जैसे अभी मैं यहां पर डार्क टोन बना रहा हूँ यहां पर पैलेट में देख रहा हूँ और अभी मुझे डार्क टोन चीजिए तो क्या मैं ड्राई होने से पहले देखो यहां पर अपलाई कर दूंगा ठीक है ताकि कलर और वो एक natural effect लगे, ठीक है, अब अगर मैं dry होने के बाद इस पर करता है, तो क्या होता है कि मुझे ऐसे ऐसे करके रगड़ के, उसको mix करना पड़ता है, ठीक है, तो अगर timing के साथ करोगे, तो वो चीज़ से बचोगे, और painting ज्यादा सुन्दर लगेगा, क्योंकि verticular में अब ही, ये थोड़ा सा dry हो जाए, तो ज्यादा मजा येगा इस पर काम करने पर, ठीक है, थोड़ा सा, लेकिन फिर भी, अब इसको share ना, ठीक नहीं है, तो अब ही क्या करते है, इसको थोड़ा सा dry होने देता है, फिर इस पर details करते है, तो ये थोड़ा dry हो गया है, अभी चलो फिर से करते हैं जो भी डेटेल से यहां पर थोड़ा सा और डार्क कवर कर लेते हैं क्योंकि और ड्राइ करने के लिए मैंने इस पर थोड़ा सा ड्रायर यूज कर लिया था ड्रायर यूज करने के लिए मैं वह चीज आप लोगों को नहीं दिखा था ठीक है आप यूज कर सकते हो क्योंकि अगर मैं इस तरह से छोड़ दू तो काफ़ी लंबा टाइम ले ले लेता है ड्राई होने में और अभी रात के देखो दो बच के 10 मिनट भी हो गए तो इसलिए थोड़ा जल्दी करना होता है तो यहां पर मैं थोड़ा सा और कवर कर ले रहा हूँ और मुझे कहीं पर जेगे डार्क तो यहां पर थोड़ा सा कवर कर लेता है और कितने लोगों को बुझा रहा है यह चीज़ और कितने लोगों को नहीं समझा रहा है तो मुझे कमेंड में जरूर बता ला क्या आप मुझे इंस्टाग्राम में मैसेज कर सकते हो तो यह हो गया अभी चलो क्या करते है आप इस पर थोड़ा आप इस पर डेटल्स करता है अभी क्या करना है मैंने एक बार लाइट कलर्स में अपलाई किया अभी थोड़ा मुझे डार्क चेके जिसको हम लोग में टोन बोलेंगे तो क्या करना है औरेंज लेना है थोड़ा सा यह हो एंड थोड़ा प्रंशियाना ठीक है अभी एक आपको डैरेक्ट सेट वाला कलर नहीं बना देना है यहाँ पर भी आपको तीन राउंड में कलर करना है ठीक है देखो वीडियो स्कीप करके देखो कि कुछ समझ नहीं आएगा ठीक है चाहिए मैं जितना डीटेल से बता दूँ जितना भी अच्छा मैं एक्स्प्लेंड कर लूँ उससे कोई फर्क नहीं पड़ता आप अगर वीडियो को स्कीप करके देख रहे हो तो ठीक है क्योंकि मैं जहाँ पर कुछ अच्छा बात बताता हूं साथ वही पर आप स्कीप करके निकल जाते हों इसकीप करना छोड़ो मुझे लगता है कि इंप्रूमेंट जल्दी आएगा अभी क्या करना है चलो इस पर शेड़ वाला कलर बनाना है तो ब्रंट श्याना लेना है आपको एंड थोड़ा कोबार्ट लेना है कि इस बार डाक कलर चाहिए थोड़ा ओरेंज भी ले लेते है ठीक है और क्या करते हैं देखो जैसे इन सब जगों पर यहां पर सनलाइट का कोई चांस ही नहीं है तो यह आपको डाक करना है ठीक है और इधर से आपको इसमें भी यह होगा कि अब यह वाला इस तरह का छोटे चोटे ब्रांचे बनाना जरूरी है लेकिन अभी कहां कि यह ड्राई नहीं है साई से तो पिंटिंग कलर मिक्स हो जाएगा वह ख्राब हो सकता है पिंटिंग तो वह चीज के लिए आपको बहुत अच्छे से टाइम देना पड़ेगा इसको अच्छे से पहले ड्राई कर लें उस पर अब कभी जल्दवाजी ना करें सबसे पहले मैंने इस पर लाइट कलर अपलाई किया ठीक है जो कि औरेंज यार क्रॉम यालो के साथ मैंने किया उसके बाद थोड़ा मैंने डाक कलर मनाया ठीक है मैं टोन जिसको बोलेंगे और उसके बाद मैं सेट्स वाला कलर बना रहा हूं जो कि इत्तम डार्क है ठीक है और जहां पर शैडो होगा जहां पर शेट्स वाला कलर होगा वहां पर मैं अपलाई कर रहा हूं पूरे में नहीं अब ही यह अगर ड्राई हो जाता और इस पर मुझे थोड़ा सा और डार्क चाहिए तो इस पर क्या करना है ब्लू लेना है यानि की कोबाल्ट ब्रंश याना लेना है और अब भी इस पर कि देखते हैं करके की कि अ कि यह मुझे लगता है कि यह फैल जाए गए यहांपर अज़ेगा अज़ेगा कि अज़ेगा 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 है अज़ेगा है टेक यह चीज़ आप इकनम बिल्कुल पॉइंटेट बरससे बनाना आपको यहां पर अब देखो कि यहां से यह निकला हुआ है कि अज़ आपको GÁ Cinderella आपको यह ज़ेगा यहां। कि अज़ेगा में अज़ेगाई 5 शन UV की चीज़ेगा है कि अज़ेगा है से घगट यहां रहे गया है आपको इस तरह से डार्क कलर से आपको बनाना है कि अगर आप सेम अब बिल्कुल लाइट कलर अगर अपलाई करोगे ना इस तरह से अगर और इंशिंग यह यूज करोगे तो यहां पर दिखेंगा नहीं क्योंकि यह बिल्कुल डार के लिए है ठीक है अब फिर आप इस पर वाइट यूज करोगे तो दिख सकता है लेकिन वाइट यूज करना नहीं है ठीक है तो वाइट भी यूज कर सकते हैं थोड़ा बहुत हम लोग यूज करेंगे अभी फाइनल टच के लिए लेकिन बहुत ज्यादा यूज नहीं करना है और इतर भी हुआ हुआ है तो इतना काफी है अब इस पर ज्यादा नहीं चाहिए कि इससे ज्यादा पेंटिंग खराब हो सकता है अभी क्या करना है थोड़ा वाइट चाहिए तो वाइट के लिए आपको पता है कि बहुत ही मोटा कलर बनाते हैं हम लोग ठीक है पोस्टर कलर की तरह आपको यूज करना है और टच मारना है वैसे जगाओं पर जहां पर आप चाहते हो कि थोड़ा लाइट दिखाना है मुझे ठीक है क्योंकि यह बिल्कुल डार के रिया है अब अगर इस पर थोड़ा सा वाइट टच के साथ अगर दिखाना चाहते हो ब्रांचिस को तो वो दिख सकता है क्योंकि यह बिल्कुल दिखाना है कि यहां पर कुछ ठीक है तो यह हो गया अभी नीचे में है जो भी थोड़ा बहुत कुछ ग्रेन टैप का अग्रास वगर है यहां पर निकला हुआ तो क्या करना है सबसे पहले आपको लेमन योलो लेना है पहले इसको एक लाइट कर ऊपर से अपलाई करना है थोड़ा सब्सक्राइब करने के लिए यह उपर के रिया है तो इस पर लाइट होगा और फिर नीचे से हम डार्ट करते चलेंगे ठीक है इस पर आपको बहुत ज्यादा इस तरह का आपका डीडेल्स करने लगा हो ना यह के पत्तियों को अगर दिखाना चाओ तो पींटिंग आपका खराब हो सकता है उस पर बहुत ज्यादा रगणना पड़ेगा इसलिए आप श्ट्रॉक के साथ करो इस पर डीडेल्स पर उल्जो मत ठीक है वह बल्कुल नैचरल होगा है एक एक चीज़ को बनाने लग जाओगे न तो फिर यह चीज बटकने लग जाता है ओपर वाला जो तो यह चीज होता है को ड्राइ होने के बाद अगर इस पर कलर शेंज अब वाल्यूम बनाना चाहो नो कलर मिक्स करना चाहो तो थोड़ा सा ज्यादा चैलेंज हो जाता है क्योंकि यह ड्राइ हो जाएगा और फिर आपको ब्रस को रगण नहीं पड़ेगा नहीं चाहते हुए भी तो यह चीज़े आपको बचना है तो अगर ध्यान आपका इधर उधर हो जाए ना तो यह चे गड़बड होता है तो गी था अप इस तरह से वाटर कलर अपना ट्री बना सकते हो और लैंड्सकेप बना सकते हो जिसमें आप ट्री आड़ कर सकते हो ठीक ऊपर के एरिय को मैने लाइट दिखाय। अर् लाइट दिखाने के लिए ने क्या क्या। ilason yellow यूज़ किया और breath and green यूज़ किया। ठीक है। पहले मैंने effect area को बनया। उसके बात फिर जहाँ मुझजा dark चारिया था। फिर मैंने सेब ग्रीन के साथ सेम कलर को मिक्स किया जैसे व्रिधन ग्रीन, सेब ग्रीन, प्रंट सियाना एंड थोड़ा सा कोबाल्ट बलू यह सब मैंने डार्क कलर बनाने के लिए किया और फिर नीचे में अपलाई किया तो अभी क्या है पिंटिंग अब जब देखोगे त तो इस तरह का आप ट्री बना सकते हो और अपने लैंड्स के पैड कर सकते हो आई होगे आप समझ गया होगे अब रात के देखो दो बच के 20 मिनिट हो गया और अब सोने का टाइम आगया है तो कल मिलते हैं नए कलास में फिर से और यह करके मुझे इस्टाग्राम में भेज हो या आपको किसी भी तरह का दिक्कत है कोई टॉपिक पर आपको प्राब्लम हो रहा है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो या इस्टाग्राम में मुझे भेज सकते हो मैसेज कर सकते हो अपना आटवर्क भेज सकते हो ठीक है तो मिलते हैं कल के क्लास में तब तक के लिए झाल झाल